Hello and welcome to Desi Tadka with Amita friends. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गर्मियों की बहार और लिसोड़े का अचार, इसकी रेसिपी। तो आप ये सोच रहे होंगे लिसोड़े का अचार तो इतना इजी होता है, सबको आता है, लेकिन फ्रेंड्स मैं एक सीक्रेट टिप्स के साथ टिप के साथ आपको ये अचार बताने वाली हूँ, जिससे आपके लिसोड़े का जो साइज़ है वो डबल हो जाएगा, उसमें मसाला भी अच्छे से लिपट जाएगा। तो प्लीज़ आप वीडियो फुल देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। करते हैं। तो ये सबसे पहले मैंने वन के जी लिसोड़े ले लिए हैं। इनको अच्छे से मैंने धो लिया है और धोने के बाद इनको हम बॉईल करेंगे। तो ये मैंने एक भगोने में पानी ले लिया है, हाफ़ भगोना करीब, जिसमें लिसोड़े अच्छे से डूब जाएँ। अब इसमें मैं लिसोड़े डाल रही हूँ और ये सारे लिसोड़े मैंने इसमें डाल दिए और इन्हें वन बॉयल आने तक हमें कुक करना है, उबालना है। और ये देखिए वन बॉयल आ गया इसमें और इसके साथ इसमें कुछ इम्प्योरिटीज़ भी आ गई हैं, तो उनको मैं हटा दूँगी चमचे से। तो ये मैंने झाग जो आ गए थे वो सारे हटा दिए हैं और अब ये करीब करीब हमारे लिसोड़े बॉयल हो गए हैं। इन्हें हाफ़ बॉयल ही हमें करना है। अभी मैं आपको दिखाऊंगी एक lisoda निकाल के किस तरीके की बॉइलिंग होनी चाहिए लिसोड़े की। तो इसको ठंडा होने देंगे। अब देखिए lisoda ठंडा हो गया है और हमें इस तरीके का lisoda बॉईल करना है। एकदम से ज़्यादा बॉईल नहीं करना है, इसको हाफ बॉईल करना है। अगर हम ज़्यादा बॉईल कर देंगे तो हमारा अचार अच्छा नहीं बनेगा, वो फिर सिकुड़ जाएगा, lisoda फूलेगा नहीं। तो देखिए अब एक स्टेनर में मैंने सारे लिसोड़े निकाल लिए हैं और अब इन लिसोड़ों को हमें आ, पानी इसका सुखाना है कम से कम पाँच से छः घंटे के लिए, जिससे इसका पानी बिल्कुल सूख जाए। किसी छलनी में रख दीजिए। तो ये देखिए इसी तरीके से मैंने छलनी में रख दिया था और ये लिसोड़े बिल्कुल सूख गए हैं। ये देखिए इनका पानी बिल्कुल निकल गया है। तो अब मैंने एक परात या मिक्सिंग बोल कुछ भी ले लीजिए, उसके अंदर हम मसाले लेंगे। तो इसमें वन के जी में हम फिफ्टी ग्राम्स ये नमक लिया है मैंने। वन के जी में फिफ्टी ग्राम का इसका मेजरमेंट होता है, लेकिन नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसके बाद ही मैंने फिफ्टी ग्राम सी हल्दी ली है और उसके बाद ये फिफ्टी ग्राम राई है पिसी हुई, काली जो राई आती है सरसों के दाने, और ये फिफ्टी ग्राम सी मिर्ची है, ये मैंने थोड़ी कम ली है, आप भी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लाल मिर्च थोड़ी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे तेल, सरसों का कच्ची घानी का तेल, इस मसाले को मिक्स करने के लिए, जिससे ये तेल में अच्छे से मिक्स हो जाए। और अभी अच्छे से मिक्स नहीं हुआ तो इसमें मैं और तेल डालूंगी। जितने तेल में आपका मसाला अच्छे से लिपट जाए, अचार में लिसोड़ों में लिपटने लायक हो जाए, उतना तेल आप डालिए।
और अभी भी देखिए मसाले अच्छी तरह लिपटे मसाले अच्छे से मिक्स नहीं हुए तो मैं इसमें थोड़ा सा oil और डालूँगी, जिससे कि मसाले अच्छे से एक दूसरे के साथ लिपट जाएँ। अब देखिए ये अच्छे से एक मिक्सचर हो गया है रेडी। और अभी हमारा जो मसाले का मिक्सचर है वो बिल्कुल रेडी है। अब इसमें हम लिसोड़े डाल देंगे और लिसोड़े डालने के बाद इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे और ये जो इसकी टोपी है एक्स्ट्रा वो हम निकाल देंगे, जो लिसोड़े के ऊपर की कैप होती है उसको निकाल देंगे। और अब इसमें लिसोड़े में मसाला अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए ये है सीक्रेट टिप, ये हाफ़ कटोरी पानी है। अब ये हाफ़ कटोरी पानी मैं इसमें डाल रही हूँ। इससे होगा क्या, अपने जो लिसोड़े हैं वो डबल साइज़ के हो जाएंगे, फूल जाएंगे। तो ये टिप सबको नहीं पता होता, यही मेरा सीक्रेट टिप था। और अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे हम। और मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स इसको हम एक दिन के लिए इसी में छोड़ देंगे। दूसरे दिन हम इसको जिस भी बर्नी में हमें भरना होगा उसमें भरेंगे और oil डालेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स एक दिन हो चुका है। तो देखिए फ्रेंड्स अब एक दिन हो चुका है, लिसोड़े भी हमारे फूल गए हैं। ये देखिए आप कितना फूल गया है lisoda. और अब इसको हम एक बर्नी में ट्रांसफ़र कर देंगे। और बर्नी में ट्रांसफ़र करने के बाद हम इसमें oil डालेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने सारे लिसोड़े एक बर्नी में ट्रांसफ़र कर दिए हैं। अब इसमें मैं सरसों का कच्ची घानी तेल डाल रही हूँ। आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। और इसको गर्म करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बहुत से लोग गर्म करके ठंडा करके तेल डालते हैं और सोचते हैं कि हमारा अचार इससे ख़राब नहीं होगा। अगर आप oil ऐसे भी डाल देंगे सिंपल बिना गर्म करे, तब भी आपका अचार एक साल तक बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। और ये देखिए अब मैंने तेल भर दिया है इसमें, जहाँ तक लिसोड़े थे वहाँ तक मैंने तेल भर दिया है। ऐसे ही इसमें तेल डालते हैं, नहीं तो लिसोड़े अगर तेल कम होगा तो लिसोड़े ख़राब हो जाएंगे, उसमें ऊपर से फफूंदन पड़ सकती है। तो अब इसे हमें रख देना है बर्नी में कम से कम 10 से 12 दिन के लिए, और 10 से 12 दिन में हमारा अचार रेडी होगा। तो देखिए फ्रेंड्स अब 10 से 12 दिन हो गए, हमारा अचार बिल्कुल रेडी है। देखिए देखने में कितना प्यारा लग रहा है, कितना प्यारा इसका कलर आया है। और एक मैं इसकी आपको तोड़ के दिखाती हूँ, गुठली छोड़ दी है अचार ने, बिल्कुल बहुत ही टेस्टी बना है। तो ये रेसिपी मेरी आपको कैसी लगी ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर मेरी रेसिपी पसंद आई तो अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा मेरी रेसिपी। Thank you.